नाबालिग बालिका पर लैंगिक अत्याचार करने वाला आरोपी विजय महादेव मून संत चोखोबा वार्ड निवासी को भादवी दो सौ चौसठ, दो हजार पंद्रह, तीन सौ चौवन व सह कलम नौ एम पॉस्को कायदा अंतर्गत सजा सुनाई गई। 10 अक्टूबर 2015 की इस शर्मनाक घटना को आरोपी ने खुद के संत चोखोबा वार्ड में अंजाम दिया था।
आरोपी ने पीड़ित अल्पवयीन लड़की पर अत्याचार किया। उक्त अत्याचार की फरियाद पीड़िता की मां ने पुलिस स्टेशन हिंगनघाट में की, जिस पर आरोपी के विरुद्ध ऊपर निर्देशित कलम अंतर्गत गुना दर्ज किया गया। आरोपी के विरुद्ध सबूत जमा करके दोषारोप पत्र न्यायालय में दाखिल किया गया। कोर्ट विद्वान जिला न्यायाधीश एक और अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश आर बी भागवत हिंगनघाट इनके न्यायालय में सदर प्रकरण न्याय प्रविष्ट हुआ है। सदर प्रकरण में सरकारी वकील एडवोकेट दीपक वैद्य ने काम संभाला और उन्होंने शासन की तरफ से 11 सरकारी गवाह पेश कर अपनी बात रखी और आरोपी के विरुद्ध गुनाह साबित किया। उक्त प्रकरण में प्राथमिक जांच पुलिस उप निरीक्षक प्रवीण लिगाने और मुख्य जांच अधिकारी सह पुलिस निरीक्षक विजय नाइक ने की और जांच पूरी करके मामला न्यायालय में दाखिल किया। इस प्रकरण में कोर्ट पैरवी अधिकारी पुलिस हवलदार विजय तोड़साम बैच नंबर 534 ने विशेष जिम्मेदारी निभाई। कोर्ट विद्यमान जिला व सत्र न्यायाधीश आरबी भागवत हिंगनघाट ने सरकारी पक्ष और आरोपी पक्ष का युक्तिवाद सुनकर आरोपी के विरुद्ध भादवी कलम तीन सौ चौवन ब सह कलम 9 एम पॉक्सो कायदा प्रमाणी आरोपी को 25 फरवरी 2022 को दोषी करार देते हुए 5 साल की सजा के साथ दस हजार रुपए का दंड दिया। आरोपी ने दंड की रकम न भरने पर 6 महीने अतिरिक्त कारावास की शिक्षा का आदेश सुनाया। हिंगनघाट से BCN NEWS के लिए रवि यौनौरकर की रिपोर्ट।